आप जो भी कर्म करते हैं, कोई देखता है कि नहीं देखता है, पर आपका अंतरात्मा देखता है और वही फल बन के आपके सामने आता है। तो जब भी आप कोई कर्म करें और उसका फल आपको दुख मिलता है तो जरूर आपके किसी किए का परिणाम मिल रहा है। तो जो व्यक्ति सेवा करता है ना, उसके लिए आपको कुछ कहने की आवश्यकता नहीं पड़ती, अधिकार मांगने नहीं पड़ते। सेवा करने वाले व्यक्तियों के पास अधिकार चलकर आते, सफलता चलकर आती। हाँ, एक संत थे, दिन भर पूनम हुई, अपना अमावस्या हुई, चतुर्थी हुई, द्वितीया हुई, लोग दर्शन करने आ जाते। आज क्या तो द्वितीया, जैसे तुम लोगों को पूछे आज क्या, तो आज तो ना इतवार, ना गुरुवार, ना एकादशी, ना पूर्णिमा, आज क्या, तो आज पंचमी है। जैसे आप जवाब देते थे उनके जो दर्शन करने आने वाले लोगों, वो पूछते थे आज क्यों आए हो, बोले आज षष्ठी है। तो षष्ठी का क्या महात्म्य होता है, बोले दर्शन तो रोज ही करना चाहिए, षष्ठी हो कि सप्तमी हो। तो बेचारे लोग आए तो अब सोचते थे कि ये चलो थोड़ा भगवान नाम का kirtan कर लो, थोड़ा सत्संग सुना लो। वो सत्संग सुनाते, वो अपना बगीचे बगीचों में दो तीन गायें रखी थी, उनकी सेवा करते, बाग बगीचों में पानी वानी पिलाते। एक मिनट भी अगर उन्हें मिलता ना, वो भगवान नाम लिखते। बोलो उन्होंने कितने छः महीने की दस महीने में करोड़ों में लिख दिया भगवान नाम, यही राम नाम करोड़ों में लिखा। एक दिन लिख रहे थे तो सीताराम जी के दर्शन हो गए उनको। तो उन्होंने पूछा कि मेरे कौन से पुण्य कि मुझे दर्शन हुए। बोले एक तो तुम संत हो, साधु हो, अनपेक्षा से लिखते हो, अनपेक्षा से मेरा जप करते हो। अब तुम्हारे जप की संख्या ही इतनी हो गई कि वो मेरा नियम ही है कि इतनी संख्या पूरी हो तो दर्शन होने, मैं क्या करूं अब ये बताओ। उसने कहा मैंने तो बुलाया नहीं, तुम आए क्यों? बोले तेरे नाम जप से आया हूं, तो अब क्या चाहिए तुमको? बोले मुझे तो कुछ चाहिए नहीं, तुम आए क्यों ये बताओ। बोले मैं क्या करूं, मैं आया तो, क्योंकि वो तो नियम है प्रकृति का कि इतने करोड़ या इतनी संख्या में जप होता है तो मेरा दर्शन होना स्वाभाविक है, अब मैं क्या करूं। तो एक मिनट वो फ्री नहीं बैठते, एक मिनट मिलती भगवान नाम लिखते, उसका परिणाम उन्हें दर्शन होते रहते थे। राम लिखे तो राम जी के दर्शन होते रहते। तो अब दोनों आमने सामने एक दूसरे के, वो बोले मैं क्या करूं, मैं लिखता हूं तो मैं लिखे बिना रह नहीं सकता, इसलिए मैं लिखता हूं, तेरे दर्शन के लिए थोड़ी मैंने लिखा, मेरी कामना ही नहीं थी। बोले पर अब मैं प्रकट हुआ तो बिन मैं बिना दिए जाता नहीं हूँ, अब बोलना क्या चाहिए तेरे? बोले मुझे कुछ चाहिए, तेरे को चाहिए तो मांग।
आमने सामने दोनों निष्काम व्यक्ति खड़े, निष्काम को निष्काम मिला, क्या मांगेंगे? ज्ञानी से ज्ञानी मिले करे ज्ञान की बात, अज्ञानी से अज्ञानी मिले मिले करे लातम लात। गधे से गधा मिलता है तो लाता लाती करता है, ऐसे अज्ञानी से अज्ञानी मिले तो लातम लात, लाता लाती करता है। ज्ञानी से ज्ञानी मिले तो ज्ञान की चर्चा होगी। तो बोलो केवल उनके भगवान नाम लिखने से ही उन्हें ये अवस्था प्राप्त हुई कि भगवान उसके पीछे पीछे फिरे कि भाई तूने लिखे, अब बता तेरे को चाहिए क्या। वो बोले मेरे को कुछ नहीं चाहिए। बोले नहीं तेरे को मांगना तो पड़ेगा। बोले वो चाहिए ही नहीं। बोले फिर लिखा क्यों? बोले वो तो मैं रह नहीं सकता इसलिए लिखा। तो झगड़ा हो गया उनका, आपस में झगड़ा हो गया मीठा वाला। तो नाम जप का अनंत फायदा है। किसी कामना से नहीं लिखा जाता है, कामना से नहीं किया जाता है तो अनंत फायदा है। निष्काम का फायदा निष्काम मिलता, सकाम का फल सकाम, निष्काम का फल नहीं, पर निष्काम का फल निष्काम की प्राप्ति होती। निष्काम कर्म करना चाहिए। सेवा का फल कामना हो गई तो आपने सेवा को छोटा बना दिया, आंक लिया ना, तो आपने उसकी कीमत लगा ली, चाहे वो यश हो, चाहे कीर्ति हो, चाहे परिवार हो, चाहे पुत्र पुत्री का सुरक्षा हो, पर आपने कामना उत्पन्न की तो आपने उस सेवा का फल ले लिया। और जिस सेवा का फल अनमोल होना चाहिए उसका तो आपने मूल्य लगा लिया, तो वो फल तो आपको छोटा मिल गया, क्योंकि आपकी मति जो चाहेगी परमात्मा की मति उससे कहीं अधिक है। आप मांगोगे, पट्टे वाला प्राइम मिनिस्टर से कुछ मांग ले तो क्या मांग सकता है? घर, गाड़ी, रुपया, पैसा। पर यदि राजा देना चाहे अनंत दे देगा। आप मांगोगे तो छोटा मांगोगे, कामना करो तो आखिर क्या कामना करोगे? कर करके क्या कर सकते हो आप? पैसा मिल जाए, कितना मिल जाएगा? बारह, पंद्रह, पच्चीस लाख, पचास लाख, परमात्मा देगा तो हो सकता है ऐसा दे देवे कि पच्चीस लाख वाले आपके चरणों में बैठे, ऐसा देगा। आप मांगोगे तो इतना सा मांगोगे, मेरी बेटी ब्याही तो सुखी शांति से अपने घर में ब्याह के चली जाए। पर हो सकता है परमात्मा आपको ऐसी बेटियां देता कि आपके कारण सारी बेटियां ही सुखी हो जाए, तो आपकी बेटी तो होनी है। तो परमात्मा के देने में वो अनंत है, उसका नाप नहीं है। आपके मांगने की सीमितता है, उसके देने की सीमा नहीं है। तो सेवा के बदले कुछ कामना नहीं होना चाहिए। कामना किया तो आपने उस सेवा का मूल्य ले लिया, उसके बाद कुछ नहीं मिलेगा, उतना ही मिलेगा जितना आपने चाहा। आप जो भी कर्म करते हैं, कोई देखता है कि नहीं देखता है, पर आपका अंतरात्मा देखता है और वही फल बन के आपके सामने आता है। तो जब भी आप कोई कर्म करें और उसका फल आपको दुख मिलता है तो जरूर आपके किसी किए का परिणाम मिल रहा है। तो जो व्यक्ति सेवा करता है ना, उसके लिए आपको कुछ कहने की आवश्यकता नहीं पड़ती, अधिकार मांगने नहीं पड़ते। सेवा करने वाले व्यक्तियों के पास अधिकार चलकर आते, सफलता चलकर आती। जो व्यक्ति केवल बोलता है, अधिकारों की मांग मांग करता है, वो व्यक्ति सेवा करना जानता ही नहीं। यदि आप सेवा करो, अधिकार आपको चल के आएगा, सफलता आपको चलकर आएगी। ऐसे सेवकों को हमने देखा, बहुत नजदीक से परखा। आप सेवा करो, अगर तो आपके कर्मों का देखने वाला परमात्मा ना होता तो उसकी सर्वव्यापकता कैसी? कोई नहीं देखता, किसी ने किसी को मार दिया, कोई नहीं देखता, पर उसको कोई ना कोई पैदा हो जाता मारने वाला। कौन ने देखा? वो परमात्मा की सर्वव्यापकता कैसी? वो आदमी सेवा करता है, इसने किसी को नहीं बताया, किसी को नहीं पता पूरे गांव में कि ये सेवा में डालता है इतना पैसा। हम गए, हमने जानकारी ली, हमने पूछा, बात बाहर आई। किसने देखा इसका यहाँ आना, हमारा मिलना? किसने देखा इसको वहाँ मान मिलना? इसने नहीं बताया, फिर भी ये गुरुजी बन गया। एक साधारण परिवार से वो आदमी, उनके बच्चों को वैसा सम्मान मिलना गुरुजी का, किसने देखा? वो सर्वव्यापकता की सर्वव्यापकता आपके कर्मों का लेन देन करती करती, वैसा ही आपको मिलता है जैसा आप बीज डालते। तो आप सेवा करते हैं, उसका परिणाम आपको अनंत रूप से मिलता है। किस रूप से मिलेगा वो आप भी नहीं जानते, अपेक्षा से बाहर। आप सेवा करो, सेवा का परिणाम मिलता ही मिलता है।